नमस्कार, आज हम एलिफेंटा गुफा मंदिरों की शिल्पकला के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। पूर्व मध्यकाल भारतीय मूर्तिकला के इतिहास का अत्यंत महत्वपूर्ण युग है। इस कालखंड में एलिफेंटा अति महत्वशाली केंद्र रहा है। पूर्व मध्यकाल के दूसरे प्रमुख केंद्र जोगेश्वरी मुंबई के एलिफेंटा के गुफा मंदिर हैं। यह स्थान महाराष्ट्र में मुंबई से प्रायः छह मील दूर एक टापू पर है, जिसका वास्तविक नाम धारापुरी है। पंद्रहवीं शताब्दी में जब पुर्तगाली लोग यहाँ आए तो उन्होंने एक विशाल प्रस्तर हाथी को देखकर इसका नाम एलिफेंटा रख दिया था। यह हाथी आजकल मुंबई के विक्टोरिया गार्डन संग्रहालय के बाहर रखा गया है। इस मंदिर का निर्माण आठवीं शताब्दी में हर्षवर्धन के समय से ही प्रारंभ हो गया था। इस स्थान पर दो बड़े-बड़े पर्वत थे, जिन्हें तराश कर यह मंदिर उत्कीर्ण किए गए हैं। यह गुहा मंदिर 130 फीट लंबा व एक सौ उनतीस फुट चौड़ा है। इसमें प्रवेश के लिए तीन मार्ग बनाए गए हैं। प्रमुख प्रवेश मार्ग से जाने पर पार्श्व वीथी से होकर मंदिर में पहुँचते हैं। मध्य वीथी में तकियानुमा शीर्ष युक्त स्तंभों की पंक्तियाँ उत्कीर्ण की गई हैं, जिनके छोर पर शिव मंदिर है। विशालकाय द्वारों पर बड़े-बड़े द्वारपाल उत्कीर्ण किए गए हैं। पार्श्व वीथी के चारों ओर विस्तृत दालान बने हैं। इन दलहों में शिव की लीलाओं का अद्भुत संसार मूर्तिमान किया गया है। फर्गुसन तथा बर्जेस एवं जिम्मर जैसे विद्वानों ने मूर्तियों के आधार पर इसे आठवीं नवीं शताब्दी में निर्मित माना है, किंतु हीरानंद शास्त्री और डॉक्टर प्रमोद चंद्र इन मूर्तियों की तिथि सातवीं शताब्दी मानते हैं, क्योंकि इनमें कोंकण के मौर्य शासकों का योगदान है। महान चालुक्यवंशी शासक पुलकेशिन द्वितीय के एक शिलालेख में यह उल्लेख मिलता है कि उसने कोंकण के मौर्यों को परास्त किया था और उनकी राजधानी पुरी को अपने जहाजी बेड़े से जीता था। पुलकेशिन द्वितीय उत्तरी भारत के हर्षवर्धन और पल्लव महेंद्र वर्मन प्रथम का समकालीन था। इन तीनों शासकों के काल में कलात्मक गतिविधियाँ खूब रहीं। पल्लव शैली की नींव इसी युग में रखी गई थी। चालुक्यों ने युद्ध की अपनी उपलब्धियों के अनुरूप ही अपने राज्य में बादामी और ऐहोल पर गुफा मंदिर खुदवाए थे। यह कहना अतिशयोक्ति न होगा कि एलिफेंटा गुफाएँ उस समय खोदी गई थी जब हिंदू पुनर्जागरण अपने पूरे जोर पर था और सृष्टा पालक और संहारकर्ता शिव उस पुनर्जागरण के प्रतीक बन गए थे।
इस प्रकार प्रस्तुत लेक्चर में एलिफेंटा की मूर्तियों को आठवीं शताब्दी में रखकर इन्हें राष्ट्रकूटों के सामंत शिलाहारों के काल में निर्मित स्वीकार किया गया है। यद्यपि इस स्थल को राष्ट्रकूटों से सीधा शासकीय संबंध बहुत स्पष्ट नहीं है, किंतु यह क्षेत्र कोंकण प्रदेश के राष्ट्रकूटों के सामंतों शिलाहारों के शासन क्षेत्र के अंतर्गत था। अब हम एलिफेंटा की प्रमुख प्रसिद्ध मूर्तियों के बारे में चर्चा करेंगे। दक्षिण की दीवार के दलहे पर भगवान शिव का अर्धनारीश्वर रूप तथा भगवान शिव एवं पार्वती के विवाह की अनुपम कलाकृति उत्कीर्ण की गई है। अर्धनारीश्वर में भगवान शिव को आधा पुरुष तथा आधा नारी के स्वरूप में उत्कीर्ण किया गया है। उनके शरीर का दाहिना भाग पुरुष का तथा बायां भाग स्त्री के रूप में अभिव्यक्त हुआ है। सिर का मुकुट, मुखमंडल के दोनों ओर के भाग, हाथों की आकृति तथा वस्त्र आभूषण आदि में दोनों ओर स्पष्ट अंतर उत्कीर्ण किया गया है। यह प्रतिमा चतुर्भुजी है। कलाकार ने अनूठी कल्पना के द्वारा नारी तथा पुरुष के अद्भुत संगम का स्वरूप जीवंत किया है। शिव पार्वती विवाह। एलिफेंटा में शिव व पार्वती की अनेक मूर्तियाँ प्राप्त हैं। एक मूर्ति में शिव और पार्वती विवाह कल्याण सुंदर मूर्ति का जीवंत दृश्य दिखाया है, जो एलिफेंटा की मूर्तियों में सबसे सुंदर है। यहाँ विवाह का शांत और उल्लासपूर्ण दृश्य है। इस मूर्ति में पार्वती के पिता हिमवान अपनी पुत्री को शिव के संरक्षण में सौंपते हुए प्रदर्शित हैं। पार्वती की आत्मसमर्पण की भावना व शिव के सब सप्रेम स्वीकार करने की मुद्रा अत्यंत सुंदर एवं उल्लेखनीय है। शिव की विशाल आकृति शांत मुद्रा में है। आगे का दा, दायां हाथ पाणी ग्रहण के लिए पार्वती की ओर बढ़ा हुआ है। शिव के बाईं ओर ब्रह्मा पुरोहित के रूप में उपस्थित हैं। यहाँ विष्णु भी हैं। पार्वती की बाईं ओर एक स्त्री चंवर लिए खड़ी है जो उनके वस्त्र के एक भाग को पकड़े है। वह पार्वती की माता मैना हो सकती है। एक अन्य पुरुष जल कलश लिए हुए है। ऊपर आकाश में देवी देवता सिद्ध आदि आशीर्वाद दे रहे हैं। त्रिमूर्ति। यहाँ के मध्य स्थान पर भगवान शिव की त्रिमूर्ति का विशाल शीर्ष उत्कीर्ण किया गया है। इस प्रतिमा में महामहेश के तीन स्वरूप शिव, भैरव तथा शक्ति को तीन मुखमंडलों के द्वारा अभिव्यक्त किया गया है। इस प्रतिमा में केंद्र की मुखाकृति कल्याणकारी शिव की है तथा उनके बाएँ और भगवान भैरव स्वरूप में रौद्र रूप में उत्कीर्ण किए गए हैं। दाहिनी ओर भगवान शिव का ममता पूर्णिमा शक्ति का स्वरूप उकेरा गया है।
इनके दिव्य तथा भव्य मुखमंडलों पर प्रशांत गंभीरता है। इनकी विशाल जटाएँ, सुंदर जटाजूट मुकुट के रूप में सौंदर्यपूर्ण कलात्मक अभिव्यक्ति हैं। बालों की पेचदार तथा प्रवाहपूर्ण लटें और आभूषण अत्यंत मनोहर हैं। प्रतिमा में तथा इस काल की अन्य मूर्ति में अधर को मोटा तथा बाहर निकला हुआ बनाया गया है। इस प्रतिमा में भगवान शिव के तीनों स्वरूपों, सृष्टा, पालनकर्ता तथा संहारक की उत्तम अभिव्यक्ति की गई है। इस शीर्ष के अघोर श्री भैरव की मूर्ति तथा भयावह आँखें उत्कीर्ण हुई हैं तथा माँ शक्ति के रूप में कर्ण फूल तथा कोमल मातृत्व युक्त मुखमंडल उत्कीर्ण किया गया है। यह प्रतिमा वास्तव में शिव की उस सर्वशक्ति की अभिव्यक्ति है जिसके द्वारा वे उत्पत्ति, रक्षा तथा संहार का कार्य करते हैं। नवीनतम खोजों के अनुसार इन मूर्तियों की विवेचना भिन्न भिन्न प्रकार से की गई है। स्टेला क्रेमरीश ने इसके तीनों मुखों में तत्पुरुष रामदेव के अघोरी लक्षणों की अभिव्यक्ति स्वीकार की है। जितेंद्र नाथ बनर्जी इस मूर्ति के बाएँ मुख को पार्वती अथवा उमा का मानते हैं, रौद्र मुख शिव का और शांत सौम्य मुख उमा का। शिव तांडव की खंडित मूर्ति। यह मूर्ति अनेक स्थानों से खंडित हो जाने पर भी भावमग्न नृत्य सुंदर व सजीव मुद्राओं और ब्रह्मांड की शक्तियों के उद्भव का संकेत देती हैं तथा गति से ओतप्रोत हैं। इस प्रतिमा की सभी भुजाएँ ध्यानावस्था में हैं। अवशेष भागों से यह पता चलता है कि यह मूर्ति आठ भुजाओं की थी। शिव के मुख पर तांडव नृत्य के तनाव के स्थान पर शक्ति और समाधि का भाव व्यक्त है। शरीर रचना स्वाभाविक और गतिशील है। वाम पार्श्व में पार्वती की नृत्यावलोकन करती आकृति बनी है। साथ ही कंकाल स्वरूपों वाले भृंगी ऋषि, गणेश कुमार, संगीतकार बंधु, ब्रह्मा, विष्णु और इंद्रादि देव की आकृतियों को भी शिव नृत्य का आनंद लेने की मुद्रा में दिखाया है। ई बी हेवल महोदय ने अपने एक ग्रंथ भारतीय कला के आदर्श में लिखा है कि नृत्य की लयमय गति से गुफा की चट्टानें प्रतिध्वनित होती जान पड़ती हैं, परंतु शिव के मुख पर असीम शक्ति एवं निर्विकारिता के भाव प्रदर्शित होते हैं। एलिफेंटा की इस मूर्ति को कला के उपनिषदों में बुद्धिवाद एवं उच्च आदर्श का एक सजीव प्रतिबिंब कहना ही उपयुक्त होगा। शिव द्वारा अंधक राक्षस का संहार। एलिफेंटा के सबसे सुंदर फलकों में निस्संदेह शिव को अंधक राक्षस का संहार करते दिखाया गया है। यहाँ शिव अपने सौम्य रूप में नहीं, बल्कि रौद्र रूप में प्रकट हैं। उनका भीषण मुख, उभरे हुए जबड़े और बाहर को निकली आँखें और उनके शरीर की मुद्रा सब तनाव और क्रोध को व्यक्त करते हैं। यहाँ भी आकाश में देवी देवताओं की कोमल आकृतियाँ हैं, जो मानो शिव के क्रोध के भयानक रूप को हल्का करने के लिए बनाई गई हैं।
शिव गंगाधर रूप में। एक अन्य फलक में शिव को गंगाधर के रूप में दर्शाया है। इसमें एक उपाख्यान का चित्रण है कि शिव भागीरथ की तपस्या से प्रसन्न होकर स्वर्ग से आने वाली गंगा को पृथ्वी पर उतारने से पहले अपनी जटाओं पर ग्रहण करने को राजी हो जाते हैं ताकि वह भागीरथ के पूर्वजों को शाप मुक्त कर सके। यहाँ चतुर्भुज शिव के पास पार्वती खड़ी हैं। वे इस बात से अप्रसन्न दिखाई देती हैं कि स्वामी गंगा के रूप में एक और स्त्री को अपनी जटाओं पर ग्रहण करने को तैयार हो गए हैं। सामने शिव जी के भक्तगण हैं और ऊपर बादलों में अप्सराएँ और गंधर्व उड़ते दिखाए गए हैं। योगीराज शिव की मूर्ति शिव ध्यान मुद्रा में पदम पर विराजमान है, जो अपने नाम स्थाणु को सार्थक कर रही हैं। यह मूर्ति बड़ी है, मुख पर आध्यात्मिक चिंतन और शांति का भाव व्यक्त है। परिकर में ब्रह्मा, सूर्य, इंद्र, विष्णु आदि की वाहन सहित आकृतियाँ उकेरी हैं। कल्याण सुंदर मूर्ति में परिकर आकृतियों का विवरण लगभग कन्नौज की मूर्तियों जैसा है। अन्य मूर्तियों में एक महेश मूर्ति है। मुख्य मंदिर में प्रवेश करने पर पहले अंधेरे में कुछ दिखाई नहीं देता, पर आँखों के अभ्यस्त होने पर महेश मूर्ति की विशाल प्रतिमा दिखाई देती है। महेश मूर्ति की प्रशंसा में स्वर्गीय प्रोफेसर गॉर्डन चाइल्ड ने कहा कि यदि मैं इस मूर्ति को एलिफेंटा की गुफा में न देखता तो भारत की महान कलाकृति के दर्शन से वंचित रह जाता। यह प्रतिमा एक गहरे गड्ढे में खांचे में है, जिसके दोनों ओर चौकोर खंभों पर द्वारपाल खुदे हुए हैं। 18 फुट ऊँची महेश की विशाल प्रतिमा निसंदेह भारतीय कला की सर्वोच्च उपलब्धि है। महेश का चेहरा योग की गहरी ध्यान मुद्रा में है। महेश का जटा मुकुट किरीट से अलंकृत है। आपके एक हाथ में शस्त्र व दूसरा हाथ खंडित है। शिव का संहारकारी रूप बाईं ओर के मुख से दर्शित है। चेहरे की पेशियाँ तनी हुई, नाक मुड़ी हुई, आँखें बाहर को निकली हुई आदि शिव का संहार रूपी मुख दर्शाता है। महेश के केशों में सांप लिपटे हैं जो मृत्यु और संहार के प्रतीक हैं। हमारी दाईं ओर का मुख नारी के रूप में है, जिसकी भंगिमा और भरे हुए होठ कालिदास के मेघदूत में वर्णित स्त्री सौंदर्य से वर्णित हैं। यहाँ एक ब्रह्मा मूर्ति भी मिली है। यह एक स्वतंत्र मूर्ति है। इसका सर्वप्रथम प्रकाश में लाने का श्रेय डॉक्टर आनंद कुमार स्वामी को है। ब्रह्मा के सिर पर जटाजूट है और मुख मुद्रा शांत है। शरीर पर आभूषण एवं यज्ञोपवीत धारण किए हुए हैं। इनके अतिरिक्त शिव द्वारा असुरों का संहार, रावण की क्षमा याचना आदि मूर्तियाँ भी यहाँ मिली हैं। एलिफेंटा गुफा मंदिर में शिव को अन्य अनेक अलौकिक रूपों में दर्शाया गया है। साथ ही उनके सहचर देवी देवताओं की मूर्तियाँ भी बनाई गई है। शिव के सिर के ऊपर त्रिमुख स्त्री आकृति का अंकन विशेष महत्वपूर्ण है, जो न केवल गंगा वरन गंगा, यमुना, सरस्वती की त्रिवेणी का संकेत है।
एलिफेंटा शैव मतावलंबियों का केंद्र है। इसकी शिल्पकला की विशेषताएँ इस प्रकार हैं। शिव की आकृतियाँ अन्य आकृतियों से विशाल व सजीव है। संयोजन में आकृतियों की भरमार है। अलंकारिकता, विशालता, आदिम कला की स्पष्टता व अनगढ़ता, अध खुले नयन, शरीर पर पारदर्शी वस्त्र, आलंकारिक आभूषण, होठों को अनुपात से बड़ा बनाना आदि एलिफेंटा को एलोरा से अलग पहचान दिलाते हैं। एलोरा एलिफेंटा के अतिरिक्त मध्य भारत में चालुक्य राजवंश की इस परंपरा के शिल्प के कई अन्य केंद्र व शिल्प प्राप्त हैं, जिनमें अहोल का दुर्गा मंदिर व बदामी के जैन शिव व विष्णु गुफा मंदिर प्रमुख हैं। एलिफेंटा गुहा मंदिर में भगवान शिव के अलौकिक रूप में भारतीय मूर्तिकला का भव्य रूप प्रबल भावाभिव्यक्ति में प्रदर्शित हुआ है। यहाँ के मूर्ति शिल्प में दिव्य सौंदर्य की कलात्मक अभिव्यंजना स्पष्ट दृष्टिगोचर होती है। पाषाण खंडों में सबल भावाभिव्यक्ति की रसमय धारा का निर्मल प्रवाह केवल अनुभूति का विषय है, न कि वर्णन का। मूर्तिकारों ने एलिफेंटा में शिवाराधना को रूपायित किया है। एलिफेंटा की शिल्पकला से संबंधित हमारा ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। आगे भी मैं समय समय पर इस प्रकार की जानकारी आपको उपलब्ध करवाती रहूँगी। सो प्लीज़ इस यूट्यूब चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। Thank you.